इसके पीछे यूक्रेन की स्पाई एजेंसी है जो कि सीआईए की हेल्प के साथ ही इतने बड़े दर्जे का ऑपरेशन कर सकती है मॉस्को के अंदर। इस्लामिक स्टेट ऑफ खोरासान की इतनी रीच मैं नहीं समझता रूस के अंदर। कोई इससे बेटर टाइम नहीं होगा चीन के लिए to exploit America's preoccupation and go all out for Taiwan. रूस ने भी इसको स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन बोलना बंद कर दिया है। They are saying it is war. Attack हुआ नहीं कि पहले तो अमेरिकन सर्टिफिकेशन आ गई, यूक्रेन इज नॉट इन्वॉल्व। ये पागलपना है इन दी होप कि वो टैक्टिकल न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड क्रॉस कर ले। तो क्या करेंगे आप? नहीं, नहीं क्या कर लेंगे आप? क्या आप रूस को डिस्ट्रॉय कर लेंगे? Something is cooking. मैं आपको बड़ा क्लियरली बता दूं, pakistan और यूनाइटेड स्टेट्स, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स से कीन की किसी तरह ईरान के ऊपर प्रेशर बनाए, रूस से नेचुरल गैस खरीद सकते हैं तो हम क्यों नहीं खरीद सकते? मतलब सैंक्शन हम पे लगाए जाएं और हम ना खरीदें, आप खरीदते जाओ, जो आपके हित में आप करो, हमारा हित जाए भाड़ में। जहां हमारा राष्ट्र हित इन्वॉल्व है, we will act in our interest, not in somebody else's.
जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Defensive Offence और मैं हूं वैभव। आज हमारे साथ हैं मेजर जनरल GD Bakshi साहब। आप Defensive Offence पर उनको बहुत बार पहले भी आप देख चुके हैं and sir has been courteous enough to give us another opportunity कि हम उनका एक और इंटरव्यू करें। आपको पता है कल मॉस्को में एक uh, बहुत बड़ा आतंकी हमला हुआ, साठ से ज़्यादा लोगों की जानें जा चुकी हैं, दो सौ के करीब घायल हैं। uh, उसके ऊपर अमेरिका से भी कई तरह की प्रतिक्रिया आ रही है और uh, वहाँ के कुछ फॉरेन पुराने जो अमेरिकन एम्बेसडर्स थे यूक्रेन रशिया में, उनको सीएनएन पे और बाकी एमएसएनबीसी पे अपने बाकी के न्यूज़ चैनल से बिठा बिठा करके जो है लीपा पोती की कोशिश की जा रही है। तो उसके बारे में हम डिटेल से बात करेंगे जनरल बख्शी सर से। वेरी welcome sir, कैसे हैं सर?
Very good, thank you.
आ, sir ये जो कल का सर जो हमला हुआ है सर, आपकी जो पहली प्रतिक्रिया है, जैसे आईएसकेपी ने, इस्लामिक स्टेट खुरासान प्रोविंस ने बोला कि अपने ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे कि ये हमने किया है, और हमला होते ही उन्होंने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली भी नहीं थी कि यूक्रेन ने ऑफिशियल स्टेटमेंट देना शुरू कर दिया कि इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, ये हमने नहीं किया है। अमेरिका में वीडियोस बनने लग गई, सीएनएन पे, एमएसएनबीसी पे लोग आने लग गए, बोलने लग गए कि ये आईएसकेपी नहीं किया होगा, आईएसकेपी ही करेगी। उसको वहाँ पे चेचन्स भी हैं सेंट्रल एशिया में और भी बहुत सारे ग्रुप्स हैं, और आईएसकेपी का बड़ा इन्फ्लुएंस हो गया है अचानक से ऑल ऑफ अ सडन वहाँ पे इन मुस्लिम कंट्रीज़ में, इन मुस्लिम कम्युनिटीज़ में, सेंट्रल एशिया में, तो उन्होंने किया हो सकता है जा करके। तो सर अमेरिका ने कितने मिडिल ईस्ट में या वेस्ट एशिया में सर मुसलमान मारे हैं और रशिया ने कितने मारे कि आईएसकेपी उनके ऊपर हमला कर रही है?
देखिए, I don't buy this ISKP line. I think ये जिस भी इंटेलिजेंस एजेंसी ने, और आप समझ सकते हैं मैं किसकी तरफ इशारा कर रहा हूँ, इतना बड़ा हत्या हथकंडा किया है मॉस्को में, राजधानी में रूस की, वो अब कवर और एलिबीज देने की कोशिश कर रहे हैं ताकि रूसी आक्रोश यूक्रेन की तरफ ना जाए। आपको याद होगा कल ही मेडवेडेव साहब ने एक जो है बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर यूक्रेन इसके पीछे है तो हम यूक्रेन के किसी सीनियर कमांडर को जिंदा नहीं छोड़ेंगे, राइट? बिकॉज और बड़ी भीषण प्रतिक्रिया उनकी यूक्रेन के प्रति होगी। लेकिन जहां तक मेरा अंदाज है, अभी तक अभी तक जो भी खबरें आई हैं उसके मुताबिक इसके पीछे यूक्रेन की स्पाई एजेंसी है जो कि सीआईए की हेल्प के साथ ही इतने बड़े दर्जे का ऑपरेशन कर सकती है मॉस्को के अंदर, राइट? जो वीडियो फुटेज पे लोग देखे गए हैं वो चेचन नहीं है, वो यूरोपियन है। वेरी क्लियरली दे चार से पांच हैं, वो रशियन मिलिट्री यूनिफॉर्म्स में थे, नंबर वन। नंबर दो, वो बहुत अच्छे ट्रेंड थे, मिलिट्री ट्रेंड पीपल थे, टैक्टिकली मूव कर रहे थे, छोटे बर्स्ट और या सिंगल शॉट्स फायर कर रहे थे, अंधाधुंध फायर नहीं कर रहे थे। कोई उन्होंने इस्लामिक निहारे ना अल्लाह अकबर वगैरह नहीं लगाया, जिससे कि जो कि ट्रेडमार्क, सिग्नेचर ट्रेडमार्क है, अगर इस टाइप का कोई इस्लामिक कोई ग्रुपिंग जो है इसको वो कराती है। और अगर I Islamic State of Khorasan की इतनी रीच में नहीं समझता, रूस के अंदर, afghanistan में हो सकती है, सेंट्रल एशिया में हो सकती है, भारत में हथकंडे करने की कोशिश कर रहे हैं विदाउट मच सक्सेस। तो वो सीधा बोलना कि वो सबसे capable you know terrorist organisation हो गए हैं जिसने मॉस्को को पेनिट्रेट कर दिया, ये ये कवर अप एलिबीज हैं। uh, क्योंकि देखिए ग्राउंड के ऊपर the ground war the Ukrainians have lost badly. पिछले साल उनको अमेरिकन ने बहुत उकसाया कि ऑफेंसिव करो, ऑफेंसिव करो, दो नए कोर क्रिएट किए, नाइन्थ कोर, टेंथ कोर, और उन्होंने जून से हमले शुरू किए। पहले स्प्रिंग में बात हो रही थी, दोनों पिटे हैं बुरी तरह से। जो रशियन डिफेंस लाइन, सुरोविकिन लाइन है, उस पर उनका तो सत्यानाश हो गया है, बड़ी हेवी कैजुअलिटीज हुई हैं और अब they have been forced to come on the defensive. इससे बड़ी नाक कटी है अमेरिका की, वेस्टर्न कंट्रीज की। उनकी सोच थी कि हम ये बहाना लेके लड़ाई का ऐसी इकोनॉमिक सैंक्शन लगाएंगे कि रूसी इकोनॉमी तबाह हो जाए, और जैसे कि उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में हुआ था, तो Soviet Union had broken up, तो वो बड़ी उम्मीद लगाए बैठे थे कि पुतिन भाग जाएगा, फ्लाई आउट कर देगा। मतलब बड़े हमने ये ख्याली पुलाव देखे, लेकिन ग्राउंड हकीकत सबके सामने है, मिलिट्री। अब यह है कि साहब इनकी जो है it is a become a matter of face, इज्जत का सवाल बन गया है। अमेरिका अब जो है is trying to pivot to Asia. क्यों? क्योंकि अमेरिका फंस गया है यूक्रेन में, अमेरिका फंस गया है मिडिल ईस्ट में, और ये टाइम का कोई इससे बेटर टाइम नहीं होगा चीन के लिए to exploit America's preoccupation and go all out for Taiwan.
पहले तो उसका अंदाज लगाया जा रहा था by twenty twenty five twenty seven they will attack Taiwan, लेकिन एक सोच ये भी है, एक कुछ वॉर गेम्स की गई हैं जिसमें अंदाज ये लगाया गया है कि साहब वो इतना देख रहा है कि अमेरिका इतनी बुरी तरह से धंसा हुआ है, इलेक्शन भी आने वाली है अमेरिका के अंदर, वेरी क्रिटिकल टाइम, तो वो इस साल भी अटैक कर सकता है, ये भी अटकलें लगाई जा रही हैं। और इसी के लिए आप देख रहे हैं कि अमेरिका इज ट्राइंग टू पल्ला झाड़ रहा है यूक्रेन से। उसने बोला है European countries will do the heavy lifting, कि तुम संभालो ये, हमको जाना है चीन से लड़ने, ठीक है साहब। और तो इसके चलते जो यूरोपियन देश हैं, हमने देखा है डिटर करने के लिए रशिया को, क्योंकि देखिए रशिया ने तीन लाख मोबिलाइज किए थे पिछले से पिछले साल, और उससे उन्होंने पूरा काया पलट दी है लड़ाई की, क्योंकि वो पहले डेढ़ लाख आदमियों से अटैक किया था जो बिल्कुल काफ़ी नहीं थे, और वो मैन पावर की कमी बड़ी बड़ी भारी पड़ गई रूस को एक साल के लिए। लेकिन they corrected themselves and they have now mobilise three lakhs, now they mobilise two lakh seventy thousand more. और अंदेशा यूरोप में, अमेरिका में अब ये घबराहट है कि इससे वो बड़ा काउंटर ऑफेंसिव करने वाले हैं, या तो वो खार्किव को पकड़ लेंगे, या वो कीव की तरफ जाएंगे, या वो ओडेसा की तरफ जाएंगे, लेकिन वो रू जो रूस है वो भारी नुकसान पहुंचाएगा इसको। और बड़ी अटकल ये है कि रूस जो है वो देख रहा है कि ये हाईमार्स और लॉन्ग रेंज वेपन से रूस की टेरिटरी को हिट कर रहे हैं, तो वो एक एक जो एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि रूस दनाइपर रिवर की लाइन तक अटैक करके क्लियर कर देगा वो पूरा एरिया, ताकि यहाँ से ड्रोन शोन छोटे रेंज के वेपन जो हैं वो रूस की सिटीज़ को ना हिट कर सके। अपनी सिक्योरिटी के लिए वो ये जोन क्लियर करना चाहता है। अटकल लग रही है, और ये you know this backdrop must be understood before we go start going right left and centre. अटकल लग रही है साहब कि जो यूरोपियन देश हैं, एक तो वो एक्सरसाइज कर रहे हैं नेटो की, जिसमें नब्बे हज़ार नेटो के forces, ground air naval forces involve हैं, बड़ी मेजर एक्सरसाइजेज चल रही हैं, और वो अब धमकी दे रहे हैं खासकर फ्रांस और पोलैंड कि साहब हम अपने बूट्स ऑन द, अगर रशिया ऐसा काउंटर ऑफेंसिव करता है तो हम अपने बूट्स ऑन द ग्राउंड ले आएंगे वेस्टर्न यूक्रेन में, वेस्टर्न यूक्रेन में जहां मेन लड़ाई मीट ग्राइंडर चल रहा है ईस्टर्न यूक्रेन में, वहां नहीं, वहां से हम इनके सारे पुलिस और सब लोग जो इनके बचे कुचे आर्म्ड फोर्सेस हैं वो फ्री करेंगे कि जाओ तुम मरो, वहां लड़ो मरो, ठीक है।
हम्म। हम्म, वहाँ नहीं।
ये ये अटकलें लगाई जा रही हैं कि इस तक वो, इस हद तक वो जा सकते हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा अगर वो डायरेक्ट क्लैश में आए तो फिर तो साहब न्यूक्लियर युद्ध It is hundred percent certain कि tactical nukes straight away escalation उस लेवल तक हो जाएगी, you know, क्योंकि अगर रूस समझता है कि अब इतना यूरोपियन देश मिलके हमला कर रहे हैं तो रूस ने भी इसको स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन बोलना बंद कर दिया है। They are saying it is war, और अब वो वॉर की तैयारी में है, पूर्ण रूपेण war. I don't know what the thinking is, it is pretty crazy thinking. If it is just bluff and bluster, if it is just to डराना चाहते हैं रशिया को कि तुम हमला ना करना, they want to freeze the battle as it is, जैसे कि नॉर्थ कोरिया में थी। वो नहीं चाहते कि रूस की क्लियर विक्ट्री पूरी दुनिया देखे और इनकी नाक कटे। ठीक है साहब। तो हमने ये देखा है कि इन दी इंटरिम वो यूक्रेन को इनकरेज कर रहे हैं, हाँ कि तुम अटैक नहीं कर सकते ग्राउंड पे, तुम लड़ नहीं सकते, तुम मार खा रहे हो, पिट रहे हो, अवदीवका में हार चुके हो, लेकिन तुम दर्शाओ दुनिया को कि नहीं हम में अभी भी दम है, बाई ड्रोन्स फायर करके, जो स्पेशल फोर्सेस से उनको रशियन सेपरेटिस्ट दिखा के अटैक करो, बॉर्डर एरियाज में शेलिंग करो, ड्रोन्स फायर करो, जैसे कि वो पिछली बार यहाँ पे भी फायर की थी। और अब साहब उनका नया जो है हथकंडा टेररिस्ट ऑपरेशंस करो, कि मतलब रूस में जो आम नागरिक हैं, औरतें, बच्चे, बूढ़े, यंग, उनको मारो। बहुत सारे बच्चे मारे गए हैं इसके अंदर।
सर म्यूजिक कॉन्सर्ट था वो।
म्यूजिक कॉन्सर्ट था, छः लाख छः हज़ार सात सौ अस्सी सीटिंग कैपेसिटी में तकरीबन फुल हॉल था, सिक्स थाउजेंड प्लस लोग थे। वहाँ जाके इन्होंने ये मार धाड़ शुरू की है। नाउ एक बड़ी क्यूरियस चीज़ ये है कि एक हफ्ता पहले America, American embassy in Russia ने अपने लोगों को वार्निंग दी थी कि किसी भी पॉपुलेशन के इलाके में मत जाएं, और उसके बाद ये हथकंडा होता है, उसके बाद ये हथकंडा होता है, तो इट इज़ क्यूरियस. और फिर पहले से अटैक हुआ नहीं कि पहले तो अमेरिकन सर्टिफिकेशन आ गई, यूक्रेन इज नॉट इन्वॉल्व। भाई आप कौन हैं कहने वाले? ये तो रशिया की जांच एजेंसीज अब नाउ डिटरमिन करेंगी ना कि what is the source of the attack, कहाँ से कहाँ से। आप, आप पहले रात बैठ के कैसे सर्टिफिकेशन दे सकते हैं कि UK Ukraine is not involve?
Sir वो उधर सर अभी हमला चल रहा था, पूरा वो कंक्लूड भी नहीं हुआ था, और सीएनएन पे और एमएसएनबीसी पे लोग बैठ के बता रहे थे कि ये आईएसकेपी क्यों कर सकती है, क्या कर सकती है, क्या कैपेबिलिटी है और यूक्रेनियन क्यों इन्वॉल्व नहीं है।
You see, because that is part of information warfare.
Right.
अब आप चाहते हैं नहीं चाहते, क्वाइट ऑब्वियसली ये बड़ा क्लियर कॉजस बेली है for Russia to escalate the war in Ukraine, to hit Ukraine even harder. इसी पहले यूक्रेन ने जब इलेक्शन चल रही थी उस टाइम जो है नाटक करने की कोशिश करी, दुनिया को दिखाना की कोशिश करी कि हम में बड़ी ताकत है, बड़ा दम है, हम रूस को रूस के क्षेत्र में हिट कर रहे हैं। उन्होंने हिट किया और रिटेलिएशन आनी थी, ऐसी ज़बरदस्त रिटेलिएशन आ गई, पूरा एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय कर दिया है, कीव को हिला के रख दिया है, ठीक है। और अब ये आप टेररिस्ट प्रोवोकेशन करें, और ये तो पुतिन को डायरेक्ट चुनौती है ना।
मैंने सीएनएन को कल सुना, एक महिला वहाँ आके बोल रही थी कि ये दर्शाता है कि पुतिन बड़ा कमजोर है, ये है वो है। अब हम कब से सुन रहे हैं कि साहब पुतिन भागने वाला है रशिया छोड़कर, कि पुतिन की पॉपुलैरिटी ज़मीन पर है। पुतिन की पुतिन की पॉपुलैरिटी तो साहब चढ़ गई है, एटी परसेंट के ऊपर है। बाइडन साहब की पॉपुलैरिटी दिन ब दिन डाउन जा रही है। तो ये साहब अब ये बहुत नीच हथकंडों पे आ गए हैं। I don't think this is very fair. I don't think ये इंटरनेशनल लॉज में you know to use terrorism as a tool of war is not a very happy sign. It shows that you are losing and you are you are a bad loser.
Sir sir I S I S से फॉर्म भी हुई थी, तो there have been so many investigations, there have been so many investigative journalistic reports, बहुत सारी उस पर हुई, और बहुत सारे फॉर्मर जो इंटेलिजेंस ऑपरेटर्स थे उन्होंने भी किताबें लिखी, उन्होंने भी चीज़ें कही कि how ISIS was formed in Guantanamo Bay and in the jails of Baghdad और इस तरह के।
Hmm. That's
और तो सर आईसिस जब बनी थी तो सर बशर असद को बेसिकली डीथ्रोन करने के लिए ही बनी थी, और वो पूरा ऑपरेशन उस समय भी सर लोग पूछते थे कि इनके पास जो ये हमवीज हैं इतनी ब्रांड न्यू टोयोटा, इनके पास जो एसयूवीज हैं इतनी बड़ी बड़ी ब्रांड न्यू, और एक एक काफिले में सौ सौ टोयोटा चल रही हैं, आखिर ये आ कहाँ से रही है, इनको कौन स्पॉन्सर कर रहा है ये, क्योंकि इराक में या सीरिया में तो नहीं बनती है, तो ये आखिर आई कहाँ से है?
hmm.
उनके जो वर्दियाँ थी वो वर्दियाँ कहीं तो सिली गई होंगी, वो जो आर्म्स थे वो कहीं ना कहीं किसी मतलब ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड से कहीं से तो आए होंगे वो।
देखिए, I will give you a bit of background कि जब सेकंड इराक वॉर चल रही थी और अमेरिका ने इन्वेड किया था इराक को, तो आपको याद होगा उस वक्त जो अमेरिकन सीआईए ने जो रिपब्लिकन गार्ड्स, जो कि मोस्ट बेस्ट ट्रेंड ट्रूप्स थे सद्दाम हुसैन के, उनके कमांडरों को बड़ी भारी ब्राइब्स दी थी और बोला तुम हथियार डाल दो साहब, जब एक बारी सद्दाम हुसैन को हम ख़त्म कर देंगे हम आपको जो है अच्छा अवार्ड शवार्ड मिलेगा। और वो लोग पैसे के लिए उन लोगों ने लड़े ही नहीं, दे जस्ट वेंट अवे।
हम्म।
और जब लड़ाई जीत गए तो इन्होंने बोला कि तुम कौन मैं कौन, हु नोज यू, उन्होंने सारे के सारे उठा के बाहर कर दिए, ऑन द रोड सड़कों पे कर दिए, और नई इजरायली आर्मी जो इराकी आर्मी रेज करनी शुरू करी, जिसमें ज़्यादातर शिया थे।
हम्म।
ठीक है साहब, क्योंकि ये सुन्नी शिया का प्रॉब्लम थी वहाँ बड़ी ज़्यादा। तो मोस्ट ऑफ द पीपल जो रिपब्लिकन गार्ड्स वाले थे out of job and who had been so badly betrayed to betray their country first, ज़्यादातर तो वो I S I S में गए।
हम्म। हम्म।
और फिर सीआईए जो वहीं पे थी उसने उनको कहा कि इनका भाई डायरेक्शन कहीं और किया जाए।
हम्म।
तो डायरेक्शन किया उन्होंने कि भाई सीरिया में आप जाओ, वहाँ पे करो, वहाँ खालीफेट एस्टैब्लिश करो for the end of time battle. लेकिन You see अगर इस्लामिक आइडियोलॉजी का आप टैक्टिकल यूज़ करना चाहते हैं उसमें पिटफॉल्स बहुत हैं।
हम्म।
तो वहाँ जो उनका जो महदी आया वो उसने अपने आप को तो अगला पैगंबर बता दिया तकरीबन, और उसने कहा कि एंड ऑफ टाइम बैटल तो होगी शैतान अमेरिका के साथ, उसने अपनी साइट्स अमेरिका की तरफ डाइवर्ट की।
हम्म।
लेकिन अभी भी उसके मरने के बाद भी अमेरिका इस्तेमाल कर रहा है इसका सीरिया में लड़ने के लिए, किसके खिलाफ? रूसी फौजों के खिलाफ और बाशर अल असाद के, के, के खिलाफ लड़ने के लिए। और it is very well known कि इनके लिंकेजेस हैं, इनके लिंकेजेस हैं। और ये बड़ा पैठ है साहब कि आप अभी लड़ाई ख़त्म नहीं हुई, terrorist attack is still on, और वहाँ से जो है अमेरिकन कहते हैं कि ये सर्टिफिकेट हम दे रहे हैं कि यूक्रेन ने नहीं किया, हमने नहीं किया, और फिर वो सजेस्ट करते हैं कि ISIS ने किया, IS Khorasan ने किया, और ऑन क्यू जैसे वो वहाँ से बोल देते हैं हाँ जी साहब हमने किया।
हम्म।
अब थोड़ा सा आपको अगर आप उसका वो फॉलो करें टेलीग्राम चैनल्स पे, वो आइडेंटिटी क्या है, who is is it genuine ISIS source?
हम्म।
और वो I S I S K P source भी अपने आप को फालतू दुनिया के सामने दादागिरी दिखाने के लिए कि साहब हमने कर दिया, हमने कर दिया, सक्सेसफुल ऑपरेशन है तो हम क्लेम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
वो कहते हैं ना कि failure is a bastard child, कोई नहीं ओन अप करता फेलियर, सक्सेस को साथ हर कोई कूद कूद के बोले साहब मैंने किया, मैंने किया। किसने किया? I think we'll have to wait and watch, because after all इतनी गई गुजरी भी नहीं है रशियन सिक्योरिटी एजेंसीज और इंटेलिजेंस, और उनकी भी काफ़ी कुछ है जो उनको पता है, और I am sure they will come out. वो भी जल्दी में नहीं, जल्दबाजी नहीं कर रहे, जल्दी में डिटर्मिनेशन नहीं दे रहे किसने किया है, but very certainly they will find out the source. And Russia में भी जो टॉप सस्पिशन इस वक्त वो यूक्रेन की इंटेलिजेंस एजेंसी की तरफ है, जो कि काफ़ी एक्टिव रही है, जिसने इन द पास्ट भी टेररिस्ट इंसिडेंट्स रशिया में कराए हैं। याद है वो राइटर था जो उसको उसकी बेटी को मार डाला वगैरह वगैरह, ड्रोन अटैक किए प्रोमिनेंट बिल्डिंग्स पे मॉस्को के अंदर।
हम्म। हम्म।
और ड्रोन अटैक्स कहाँ से, कोई लोकल बंदे गए सूटकेस में अपना ड्रोन लेके वहाँ जाके खोला, उसको लॉन्च किया और भाग लिए, छुप लिए।
पुतिन के घर पे हमला किया।
उनके घर पे भी हमला करने की कोशिश की। टेररिस्ट अटैक तो कई किए हैं, एक नहीं कई किए हैं यूक्रेनियन इंटेलिजेंस ने।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और जो ब्रिज पे हमला किया था उसको तो दुनिया भर में बढ़ चढ़ के बोला जा रहा था कि वो ट्रक से जो बॉम्ब भेजा था वो भी तो टेररिस्ट अटैक की कैटेगरी में आया ना, तो उसको तो बड़ा फट से क्लेम कर लिया।
हम्म। हम्म।
लेकिन अभी अभी नेचुरली ठंडे पसीने छूट रहे हैं कि कि अगर ये the needle points towards Ukraine, तो यूक्रेन तो अच्छी तरह से जो पुतिन है उनको अब आड़े हाथ लेगा, अच्छी तरह से रिएक्ट करेगा। और मैं समझता हूं कि ये जो जानबूझ के प्रोवोकेशन की जा रही है इन दी होप, ये पागलपना है, इन दी होप कि वो टैक्टिकल न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड क्रॉस कर ले, तो क्या करेंगे आप?
हम्म।
नहीं नहीं क्या कर लेंगे आप? क्या आप रूस को डिस्ट्रॉय कर लेंगे? 5600 वॉरहेड्स उसके पास हैं, अमेरिका और नेटो को मिलाकर भी सारे वॉरहेड से ज़्यादा, ठीक है।
हम्म।
उसके पास एंटी बैलिस्टिक मिसाइल शील्ड्स को पेनिट्रेट करने के उसने सरमत मिसाइल, बहुत सारे मिसाइल, हाइपरसोनिक मिसाइल बना लिए हैं। ये तो मतलब अब बेवकूफ़ी की हद है, ब्लस्टर ब्लस्टर करने में, दादागिरी दिखाने में कि नहीं साहब हम हारे नहीं, हमें तो अब भी बड़ा दम है। कहीं they may not send the wrong signals which can cause a serious accidental escalation.
Sir इसमें एक हमने सर रिसेंटली थोड़ा एक जियोपॉलिटिकल डेवलपमेंट ये भी देखा कि जो न्यू आर्मी चीफ है pakistan के, जनरल आसिम मुनीर, वो अमेरिका जाते हैं, अमेरिका से होके आते हैं, कुछ गारंटीज उनको मिलती हैं, वो किसी को नहीं पता क्या थी, he knows and Blinken knows.
Hmm. Hmm. Hmm.
और फिर वहाँ से आने के बाद अचानक से हम देखते हैं कि ईरान के अंदर एक बहुत बड़ा बॉम्ब ब्लास्ट होता है जिसको आईसिस आईएसकेपी ओन करती है कि भाई हमने किया था।
Hmm. नाम दिया I S के
हाँ, आईएसकेपी ओन करती है। और ईरान जो है सर, जो कि वेस्ट एशिया में बहुत ज़्यादा उसने स्ट्रॉन्ग होल्ड हिजबुल्लाह के थ्रू ही it is controlling almost every territory in and around Israel. और फिर हुथीस के ज़रिए उसने सऊदी अरेबिया को भी आड़े हाथों लिया हुआ है। तो मतलब नेवी, एयरफोर्स और उनके पास जो ड्रोन है सर, वो सस्ते वाले ड्रोन जो वो यूज़ कर रहे हैं, मतलब एक अमेरिकन जो मिसाइल है अगर उसकी कॉस्टिंग अगर एक मिलियन डॉलर या दो मिलियन डॉलर आती है
दो हजार डॉलर का ड्रोन है।
तो दो हज़ार डॉलर का ड्रोन है इनके पास। इनकी मिसाइल्स पंद्रह सौ डॉलर में बन जा रही हैं, बैलिस्टिक मिसाइल्स। तो सर ये हम देखते हैं कि उसको कहीं ना कहीं ये अंडरस्टैंडिंग नहीं बनी होगी कि भाई आप थोड़ा ईरान को थोड़ा और कहीं एंगेज करें ताकि थोड़ा हीट यहाँ पे डाउन हो इसराइल के बॉर्डर्स पे, और फिर वहाँ पे भी हो ताकि हमारा यूक्रेन में थोड़ा डाउन हो। तो मतलब and Pakistan army and ISI has been you know they have been doing this for past 75 years. भाड़े पे की भाड़े की फौज, हाँ
भाड़े के पिट्ठू हैं। नहीं नहीं, आपने बहुत पते की बात करी है। I think you have, it's a very good insight into what is going on. देखिए साहब, pakistan Army के तमाम जर्नैल, उनके बच्चे कहाँ पढ़ रहे हैं?
वेस्ट में।
यूनाइटेड स्टेट्स में पढ़ रहे हैं या यूके में पढ़ रहे हैं? मैक्सिमम यूनाइटेड स्टेट्स में है। Pakistan Army कंट्रोलिंग एजेंसी है pakistan के अंदर और उसके ऊपर बड़ा तगड़ा हाथ है यूनाइटेड स्टेट्स का। ठीक है साहब, बीच में ये लोग चीन की तरफ मुड़ गए थे, लेकिन अब United States is also keen to get them back in their camp. और जब आपने बहुत अच्छी बात बोली कि जब आसिफ मुनीर अमेरिका गया, वो ना सिर्फ उनके डिफेंस सेक्रेटरी और उनके मिलिट्री ऑफिसर से मिला, वो विक्टोरिया न्यूलैंड से भी मिला।
Yes.
Victoria Nuland is the Ukraine queen.
हम्म।
उसने सारी तबाही जो यूक्रेन में है वो विक्टोरिया यूक्रेन के विक्टोरिया न्यूलैंड के हथकंडे हैं।
हम्म।
अब उससे इनके मिलने का क्या मतलब था मेरे को तो किसी को ये समझ नहीं आया, लेकिन काफी क्लियर हो गया जब ईरान के अंदर बॉम्ब फटने लगे और जब ईरान ने रिटेलिएट किया इनके ऊपर कि साहब अनफ इज अनफ, चेतावनी दिए, तो इन्होंने फट से साहब अपने एफ सिक्सटीन लगा के वहां पे स्ट्राइक की ईरान के बरखिलाफ।
हम्म। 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 हम्म।
ये तो फिर बाकी अरब देशों की मीडिएशन से और चीन वगैरह की मीडिएशन से वो नहीं चाहते थे कि यहाँ पे झड़प शुरू हो जाए, तो चीन के दबाव से फिर इन लोगों ने डी एस्केलेट किया है। बट ये सिंपल फैक्ट है कि समथिंग इज कुकिंग. मैं आपको बड़ा क्लियरली बता दूं, pakistan और यूनाइटेड स्टेट्स, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स इज कीन कि किसी तरह ईरान के ऊपर प्रेशर बनाया जाए, क्योंकि ईरान एक बहुत खतरनाक
हम्म।
पावर सोर्स के, के रूप में उभर रहा है। इसी ईरान जो है वो तीन हाउतीज का तो वो सारे उसके मोहरे, हिजबुल्लाह, हमास हौतीज।
हम्म। हमास, और हुतीस।
उसके अलावा जो दो शिया ऑर्गेनाइजेशंस हैं, Shia organisation in Syria and Iraq, वो भी इनके, इनके मोहरे, ठीक है। It is like you said, surround कर लिया है इराक को चारों तरफ से और बड़ी खतरनाक सिचुएशन पैदा कर दी है। खासकर हाउतीज का इस्तेमाल करके जो ग्लोबल इकोनॉमी को चोट पहुंची है साहब, आप तो थोड़ी दो महीने और दीजिए, कोई, कोई क्रूड कैरियर, कोई बड़ा जहाज ये रेड सी से आने से, सुएज कनाल से आने से साफ इनकार कर रहे हैं। आपके इंश्योरेंस कॉस्ट have gone up, आप वो पूरा केप ऑफ गुड होप का रूट ले रहे हैं जिसमें उनको कोई दो हफ्ते से टाइम बढ़ गया है, time overrun, fuel overrun, cost overrun, दुनिया की इकोनॉमी को हिट पहुंचेगी साहब। और हूतीज ने तो बिल्कुल चोक पॉइंट पे बैठे हैं, ब-, ब-, वो, अ, जो एडन का जो चोक पॉइंट है रेड सी का, बाब अल मंदेब की जो स्ट्रेट्स हैं, वहाँ नैरो स्ट्रेट है जिससे सारा दुनिया भर का ट्रैफिक, हमारे पचास परसेंट एक्सपोर्ट, तीस परसेंट इंपोर्ट वहाँ से आ रहे हैं।
हम्म।
हमारी इकोनॉमी को चोट पहुंचेगी, दुनिया की इकोनॉमी को चोट पहुंच रही है। ऐसे में चीन का, रूस का, उनका भी एक तरीका होगा, उनकी भी एक स्ट्रैटेजी हो सकती है to induce a war with Iran, to provoke Iran to get into a war in Middle East, जिसमें अमेरिका को हेविली इन्वॉल्व होना पड़ेगा।
hmm. हम्म। हम्म।
दैट मीन्स अगर ईरान इन्वॉल्व होता है, अभी तक तो उसके मोहरे involve, if Iran gets involve, minimum two to three carrier battle groups and large section of the US Air Force will be bogged down here.
वो फर्क पड़ेगा अगर चीन के साथ युद्ध होता।
हम्म।
इसलिए द अमेरिकन आप देखें, they are going out of the way to treat Iran with kid gloves.
Yes.
अभी तक उन्होंने हौतीज को बॉम्ब किया, हिजबुल्लाह को बॉम्ब करवा दिया, बाकी जगह बॉम्ब कर रहे हैं, लेकिन they haven't touched Iran.
जबकि इसराइल बार बार डिमांड कर रहा है।
इसराइल कह रहा है कि साहब वो तो इसका फायदा उठा के अपना न्यूक्लियर बॉम्ब भी बना लेंगे, लेकिन अभी तक America has not you know dare to attack और टू गेट ईरान इन्वॉल्व।
हम्म।
उनको पता है कि अगर वॉर विद China होती है, द बिगेस्ट डिस्ट्रैक्शन, यूक्रेन उतनी डिस्ट्रैक्शन नहीं है नंबर वन, क्योंकि वो फार अवे है फ्रॉम दिस एरिया, उसके लिए एलोकेटेड फोर्सेस ऑलरेडी ज़्यादातर अब यूरोप को उन्होंने जिम्मा दे दिया है कि तुम संभालो ये, दिस इज योर बेबी, ठीक है।
हम्म।
बात यह है कि उन्होंने यूक्रेन को भी जब हथियार दिए थे, याद होगा हैमार्स दिए, ए, एक एटैकैम्स नहीं दिए, क्योंकि एटैकैम्स वो इंस्टॉल कर रहे हैं फिलीपींस के आइलैंड पे, जापान के आइलैंड पे फॉर वॉर विद China.
हम्म। नहीं दिया। हम्म।
कोई ऐसा हथियार नहीं दिया जो कि China के साथ यूजफुल हो सकता था।
हम्म। हम्म।
बड़ा सोच समझ के हथियार दिए, ठीक है ना।
हम्म।
कोई ऐसा हथियार नहीं दिया जो कि यहाँ इस साइड ज़रूरी पड़ सकता है। लेकिन अगर ईरान के साथ युद्ध होता है तो ये सारे हथियार इस टाइप के दो तीन कैरियर बैटल ग्रुप जो कि क्रूशल होंगे साहब, क्योंकि लड़ाई तो चाइनीज नेवी के साथ होगी, और चाइनीज नेवी माशाअल्लाह आज की दिन वो अमेरिकन नेवी से ज़्यादा बड़ी हो गई इन क्वांटिटेटिव टर्म,
हम्म। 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 सर, उनकी प्रोडक्शन क्वालिटी, प्रोडक्शन कैपेसिटी भी बहुत ज़्यादा हो गई है। द number of artillery shells, navy ही नहीं, जितने आर्टिलरी शेल्स वो एक दिन में प्रोड्यूस कर रहे हैं, उतना अम-, पूरा military industrial complex of America वो एक महीने में करता है प्रोड्यूस।
बहुत ज़्यादा है साहब। हाँ बिल्कुल साहब, एक महीने में उतने शेल प्रोड्यूस होते हैं जितने कि एक दिन में प्रोड्यूस हो रहे हैं रूस के अंदर या चीन के अंदर, ठीक है साहब।
ये हाँ, China, हाँ, नॉर्थ कोरिया भी सप्लाई कर रहा है रूस को।
नॉर्थ कोरिया भी सप्लाई कर रहा है अब उनको, तो वहां से ईरान उनको शहीद मिसाइल दे रहा है जिनको उन्होंने रेट्रोफिट किया है, ग्लोनास गाइडेंस सिस्टम उसमें डाला है जो कि अमेरिकन स्पूफ नहीं कर सकते और जिससे वो बड़ा अच्छा कारगर तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं यूक्रेन के अंदर।
हम्म, हम्म,
बड़ा इफेक्टिव वेपन सिस्टम साबित हुआ है ये शाहिद मिसाइल। और कुछ नहीं तो वो स्वैम्प कर देता है डिफेंसेस को।
हाँ, हाँ,
आपको अपने एयर डिफेंस मिसाइल क्या पता है कि ये शाहिद ड्रोन आ रहा है कि ये आपका हाइपरसोनिक मिसाइल आ रहा है।
हाँ,
तो आप जब रॉन्ग जगह मिसाइल फायर करते हैं और फिर वो इक्वेशन देखिए, बड़ी बढ़िया इक्वेशन है ये लड़ाई की तौर से।
हम्म, हम्म, हम्म,
दो हज़ार डॉलर का मिसाइल आ रहा है, दो मिलियन का का ड्रोन आ रहा है, दो मिलियन का मिसाइल फायर किया जा रहा है उसे गिराने के लिए।
हम्म, हाँ,
कब तक, how long can you sustain it?
हाँ,
Patriot missile की तो बैटरी भेजी थी, वो तो ख़त्म कर दी, फिर दूसरी बैटरी भेजी है, उस पर भी नुकसान हो गया है।
हम्म।
और
सर ये पेट्रियट मिसाइल तो सर जब ये अरामको के ऊपर हमला हुआ था, जब हुथीज ने बैलिस्टिक मिसाइल्स फायर किए थे, तो पेट्रियट मिसाइल्स वर फेलियर, फेलियर।
हम्म, हम्म, खास बिल्कुल अटर फेलियर। वो छोटे मोटे S three hundred, S two hundred को वो रोक पा रहे हैं, but I am afraid they are not able to stop any Kinzhal missile.
हम्म।
हालांकि क्लेम कर रहे कि लेकिन किंजाल मिसाइल एक नहीं मार गिरा सकते हाइपरसोनिक, वो, वो है ही नहीं, कैपेबिलिटी के ही बाहर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और इतना कोई खास कारगर नहीं रहा है ये वहाँ पे।
हम्म।
ऑन द कॉन्ट्ररी देखिए, रशियंस विदाउट हुपला, विदाउट शोर शराबा, बट बड़ा वो जो है मेजर्ड वे में जा रहे हैं and they have proved that militarily they have the upper hand. और तभी ये हथकंडे शुरू हो गए हैं कि टेररिस्ट अटैक करो, ये करो, वो करो, मतलब इस लेवल तक आप गिरने की आ गई है क्योंकि और कोई बड़ा मिलिट्री विकल्प आपके पास नहीं है। और अगर आप फिर भी अख्तियार करते हैं तो मैं नहीं समझता जान का जोखिम उठाएंगे यूरोप के लोग यूक्रेन के लिए।
तो सर इस पे कोई अमेरिका की या वेस्ट की मोनोपोली तो नहीं है, वो तो कोई भी क्रिएट कर सकता है, कोई भी रन कर सकता है।
हम्म। जी।
अगर रशिया इस चीज को मतलब अगर पे बैक करना शुरू कर दे उन्हीं टर्म्स में, start sponsoring terrorism, radical elements और इंफॉर्मेशन वॉरफेयर की जो कैपेबिलिटी उनके पास, अमेरिका का तो रोना यही था कि ट्रंप के पूरे इलेक्शन में उन्होंने इंफॉर्मेशन वॉरफेयर करके जो है ट्रंप को जिता दिया।
हम्म। जीता
तो सर ऐसा भी उनके पास कैपेबिलिटी नहीं है, वो रेडिकलाइज कर सकते हैं, वो ग्रुप्स को मोटिवेट कर सकते हैं, पैसे की भी कोई इतनी कमी नहीं है।
कोई किल्लत नहीं।
हाँ, दो चार मिलियन डॉलर खर्च करेंगे तो अच्छा खासा डैमेज कर देंगे।
नहीं नहीं, मेरा तो मेरा पर्सनल अनुमान ये है कि आप बिल्कुल एग्जैक्टली टिट फॉर टैट करेंगे।
हम्म। हम्म।
यू नो, टेररिस्ट अटैक को why should you reply with a tactical nuke?
हम्म।
इतने तो वो उनकी केजीबी के सक्सेसर एजेंसी एफएसबी इतनी तो कमजोर नहीं है कि वो नहीं कर सकती।
हम्म। हम्म।
और आपने देखा होगा कि पेरिस में भी कई आग के इंसिडेंट्स हुए थे और यूरोपियन ब्रसेल्स वगैरह में आग वगैरह के अगजनी के इंसिडेंट्स हुए थे।
बिल्कुल।
अगर आप करा सकते हैं तो वो भी करा देंगे।
सर पुतिन तो खुद ईस्ट जर्मनी में केजीबी ऑपरेटिव था, ही
ऑपरेटिव था, वो खुद इंटेलिजेंस मैन है जो कि दिस इज हिज स्पेशलिटी, और तो वो जरूर करेगा ये।
यस।
That is the first line of attack, the most logical retaliatory answer to these type of attacks is कि आज आप यहाँ कर रहे हैं, कल यूरोप में होगा, यूरोपियन कैपिटल्स में, फ्रांस में हो सकता है, लंदन में हो सकता है, ब्रसेल्स में हो सकता है, व्हाई नॉट इन वॉशिंगटन?
और सर जो इतने रेफ्यूजीज रखे, फर्टाइल ग्राउंड भी आपने खुद ही प्रोवाइड किया उनको।
आपने प्रोवाइड किया हुआ है, भर रखे हैं रिफ्यूजीज वो अरब वर्ल्ड से, और ये बड़ी उदारता और लेफ्टिस्ट दिखा रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब वही लोग आजकल शरिया रूल मांगेंगे और आप थोड़ा पचास साल दीजिए वहाँ की डेमोग्राफी चेंज कर देंगे और यूरोपियन नेशंस को इस्लामिक बनाएंगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
वो दुनिया के लिए असली खतरा होगा जो इन्होंने अपने सर खुद मोल लिया है।
हम्म।
और वहाँ पे कोई रेडिकल एलिमेंट्स की कमी तो नहीं है फ्रांस के अंदर, यूके के अंदर, यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर।
हम्म।
वो वो बड़े बड़े वो कर रहे हैं, क्या कहते हैं, इसराइल के खिलाफ डेमोन्स्ट्रेशन यूनाइटेड स्टेट्स में, यूरोप में। तो आपके पास आपके पास वहाँ ह्यूमन रिसोर्स मटेरियल तो है जिसको एक्सप्लॉइट किया जा सकता है।
सर चार्ली है
And I don't think the Russian agencies इतनी कमज़ोर हो गई हैं कि वो ऐसा टिट फॉर टैट नहीं दे सकती।
सर चार्ली हेब्डो के कार्टूनिस्ट की गर्दन फ्रांस में ही काटी ना।
बिल्कुल साहब, बिकॉज ये तो फिर आप नया टेररिज्म का दौर शुरू कर रहे हैं। ये जो आपने, अगर आपने स्टार्ट किया है, people can pay you back in the same coin. ये ये थोड़ा सोच समझ के करना चाहिए। ये ब्लस्टर में, फॉल्स दिखावे में, ब्रवाडो में आप ऐसी ऐसी उल्टी सीधी कार्रवाइयाँ करें जिसे एक एस्केलेटरी स्पाइरल स्टार्ट हो सकता है, और एस्केलेटरी स्पाइरल स्टार्ट हो गया तो कहाँ रुकेगा ये कोई नहीं कह सकता।
सर एक सर एक लास्ट क्वेश्चन सर, हम इंडिया में भी देखते हैं कि इंडिया में जब भी कोई मेजर डेवलपमेंट होने लगती है, जैसे जब किसान आंदोलन जब किसान जब ये बिल आया तो अब उसमें जो सेवेंटी परसेंट आबादी जो किसान है इस देश में, उसको अचानक से जो है वो एक फ्रीडम, ओपन मार्केट और उसकी लाइफ को अपलिफ्ट करने का एक प्रोग्राम आया जिसमें सत्तर परसेंट आबादी एकदम से अपलिफ्ट हो जाएगी।
हाँ।
तो हम देखते हैं अमेरिका में रैलीज निकलनी शुरू हो गई, ट्रैक्टर रैलीज, कनाडा में ये फाइव आईज जितने भी हैं, हाँ, और अचानक से दबा के फंडिंग होने लग गई, यहाँ आंदोलन खड़ा हो, किसी को समझ भी नहीं आया कि यार एक बिल जिसके ऊपर सारे एग्रीड थे, इतना बड़ा मूवमेंट।
हाँ।
फिर हम देखते हैं अचानक से कि जब आप अपने यहाँ सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए जब आप सीए या एनआरसी करने की बात करते हैं तो शाहीन बाग के साथ दंगे शुरू हो जाते हैं इस देश में। डेढ़ सौ शाहीन बाग लगे सर अलग अलग शहरों में, दंगे हुए, लोग मरे। तो सर इस तरह का जब भी जब आप रशिया से तेल लेते हैं यूक्रेन वॉर के बाद, तो नुपुर शर्मा का issue no from nowhere अचानक से वो एक ग्लोबल इशू बन जाता है। तो सर ये कहीं ना कहीं सर अमेरिका या जो अमेरिकन जो मीडिया है या जो उनके जो आ, मैं कहूँगा जो, जो टाउट्स हैं इंडिया में हो या मिडिल ईस्ट में हो या यूरोप में हो, सर मतलब how can any country you know trust, have faith कि यार अमेरिका हमारा दोस्त है या America has is a friend of ours, क्योंकि सर वो हम एवरीथिंग दे डू, जब भी आपकी लाइफ में कोई भी मूवमेंट अच्छा आएगा तो सर उसको पुल डाउन करते हैं वो।
नहीं देखिए, because America is working on its self interest, pure and simple. Let's be <laughs> let's not pussyfoot around that.
hmm, हम्म,
जो उनके हित में है वो करेंगे, आपके हित में है वो क्यों करेंगे? और उल्टा, if you please read the books of Rajiv Malhotra, Breaking India one was an eye opener कि क्या क्या किया जा रहा है अमेरिकन यूनिवर्सिटीज में to create caste fault lines in India, ठीक है, create Afro Dalit atrocity literature कि साहब जो दलित्स हैं they are like the blacks in America, और the Brahmins and Kshatriyas are like the whites, they are oppressing them, and the you know the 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 Africans and the Dalits of the world must unite, you know that that kind of a thing.
hmm, हम्म, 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 hmm, hmm,
और वो प्रमोट कर रहे हैं इस टाइप की नॉर्थ साउथ डिवाइड। पहले तो कि एफ्रो दलित, दलित ज़्यादातर उन्होंने द्रविड़
हम्म। अभी साल भर पहले।
अभी साल भर पहले ट्रेंड चला है।
इंडियंस को अभी साल भर पहले ये ये ट्रेंड बड़ी देर से है जिसको हमने बिल्कुल ध्यान ही नहीं दिया।
हम्म। हम्म।
आपकी जो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर शेल्डन पॉलॉक और उनके बहुत सारे अनुयायी, वो तो कास्ट लिटरेचर, एट्रोसिटी लिटरेचर पे काम कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म।
वो कह रहे हैं the Ramayana as an epic is toxic, it is misogynist, it is anti women, it is anti Dalit, it is anti the low caste, it it regularizes oppression of the higher caste against the, मतलब ये सब अमेरिकन यूनिवर्सिटीज में हो रहा है।
हम्म।
और हमारे चमचे यहाँ से जाके वहाँ पीएचडी हासिल करने के लिए कि मैं साहब तो लंदन रिटर्न होते थे पहले, अब हार्वर्ड रिटर्न है आप।
तो हमारे ब्यूरोक्रेट्स जाते हैं।
हमारे आपके ब्यूरोक्रेट्स जा रहे हैं, आपके बड़े बड़े लोग जा रहे हैं, दिग्गज, जैसे मैंने बताया ब्यूरोक्रेट्स के, लीडर्स के बच्चे कहाँ पढ़ रहे हैं, हमारे भी तो वहीं जा रहे हैं साहब। तो एक ये वहाँ पे है, फिर वहाँ पे एनजीओज हैं लाइक जॉर्ज सोरेस, उसने तो वन बिलियन का फंड क्रिएट किया है कि मोदी जी को हटाओ, वन बिलियन फंड ओपनली कि इनको हटाना है।
हम्म।
और आप वो कार्रवाई देख रहे हैं जो आप सारे आपने जो चीजें लिस्ट करी वो सब as part of that Soros promoted campaign है। एक एक जो आप पढ़ें किताब स्नेक्स इन द गंगा, उसमें एक ईरानियन है who settled in the United States, वो उसने इंडिया में बड़ा हथकंडा शुरू किया हुआ है, बड़े सारे स्टार्टअप्स किए हैं और वो बड़ा सारा मना मनी पंप इन कर रहा है इस टाइप के कॉजेज को सपोर्ट करने। शरेआम हो रहा है साहब, आपकी आंख के नीचे हो रहा है। और देखिए टू एन एक्सटेंट जो ट्रंप थे, ही वॉज वेरी क्लियर कि मेरा मेन एनिमी China, अगर मुझे चीन से लड़ना है, इंडिया जापान ये तो मेरे साथ होने ही चाहिए, ठीक है। तो उनकी पॉलिसी अलाइन थी टुवर्ड्स दैट. जैसे ही बाइडन साहब आए, उन्होंने ताइवान और चीन को तो थोड़ा नज़रअंदाज किया इनिशियली, उन्होंने अफगान से afghanistan से फौजें हटा ली क्योंकि वो यूरोप की तरफ लड़ाई करना चाहते थे। तो पहला स्टेप था कि afghanistan से फौजें हटाओ, यूरोप में यूक्रेन में लड़ाई युद्ध शुरू करो, मतलब पूरी तवज्जो वहाँ आ गई। तो क्वाइट ऑब्वियसली अगर आपका फोकस उस तरफ जा रहा है तो इंडिया तो थोड़ा डिग्रेड हो ही गया ना। और फिर इंडिया ने भी कहा कि हम भी अपना सेल्फ इंटरेस्ट, अगर आप सेल्फ इंटरेस्ट पे चलेंगे हम भी अपने सेल्फ इंटरेस्ट पे चलेंगे, हम क्यों फिर आपकी चमचागिरी करें, ठीक है साहब। अगर आप तेल खरीद सकते हैं, यूरोपियन देश रूस से नेचुरल गैस खरीद सकते हैं, तो हम क्यों नहीं खरीद सकते? मतलब सैंक्शन हम पे लगाए जाए और हम ना खरीदें, आप खरीदते जाओ, जो आपके हित में आप करो, हमारा हित जाए भाड़ में। ये और एक्चुअली जब पिछली सरकार थी तो ये हुआ था, हमने ईरान को बिल्कुल उस वक्त किनारे कर दिया अमेरिका के दबाव में, जबकि ईरान के साथ हमारी बहुत सारी चीज़ें pakistan के बरखिलाफ afghanistan को लेते हुए का, काफ़ी कॉन्ग्रुएंस ऑफ इंटरेस्ट है।
नॉर्दर्न अलायंस के मेंबर थे।
हम लोग नहीं, और कॉन्ग्रुएंस ऑफ इंटरेस्ट You see, तो हमने ईरान को तो दरकिनार किया कि अमेरिका को खुश करने के लिए, ना अमेरिका खुश हुआ और ईरान एक अलायंस जो हमारी बन रही थी क्वासाई अलायंस, वो भी गई काम से, which was quite strategically useful.
हम्म।
But अब साहब सवाल ये है कि अब आप क्या करेंगे? हमको अपने इंटरेस्ट को सेफ गार्ड करना चाहिए, पीरियड। हमको क्लियर होना चाहिए कि अगर हम इंडिपेंडेंट अवतार्की, अवतार्किक रूप से उभरेंगे तो अमेरिका हम पे बहुत दबाव डालेगा। ये दबाव शुरू हो गया। अमेरिका अभी तक वो थोड़ा घबरा रहा है कि चीन क्या करेगा, उस पर भी देखना पड़ेगा, ये चीज़ें बदल सकती हैं। It's a very fluid situation because it is now a multipolar equation.
Sir, तो काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस जो कि वॉल स्ट्रीट का थिंक टैंक कहा जाता है, Trump was not the was the only president जो कभी उसका मेंबर नहीं रहा।
<laughs>
एंड ये सारे के सारे सर जो वॉल स्ट्रीट के जो थिंक जो मेंबर्स रहे, ओबामा जैसे, जो बाइडन या जॉर्ज डब्ल्यू बुश या उससे पहले तो बिल क्लिंटन, ये सारे के सारे तो सर वॉल स्ट्रीट का इंटरेस्ट देखते ना। Trump was looking at the interest of America and Americans.
हाँ, that's right, that's right, that's right.
so वो वो तो प्रॉब्लम है ना सर वहाँ पे।
You see, देखिए, Trump is a radical change in the United States because he is not part of the standard establishment, he is not part of the deep state.
hmm establishment
वो जो डीप स्टेट है वो तो एक कॉरपोरेट माफिया जैसा वो अपने इंटरेस्ट को देख रहे हैं। ब्लैक वाटर फर्म जो है भाड़े के पिट्ठू के सिपाहियों की, वो बड़ा फंडिंग करती है पॉलिटिकल।
हम्म
सो एक एस्टेब्लिशमेंट है इन वॉशिंगटन बेल्टवे और जैसे आपने बोला वॉल स्ट्रीट वगैरह में, जो कि अमेरिकन कॉरपोरेट इंटरेस्ट और ये मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स के जो अलाइड इंटरेस्ट हैं उनको देख रही हैं। और जो पूरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं in the governmental organisation like C I A, F B I, आपकी जो फॉरेन है, फॉरेन मिनिस्ट्री वगैरह, वो सब अलाइंड हैं towards one particular way of thinking.
डी ए
Trump was a major threat to that way of thinking. I mean, उन्होंने कहा कि साहब हम आउटसोर्स करेंगे low end manufacture to China, China भी रिच होगा, हम भी रिच होंगे। और ट्रंप ने कहा कि साहब आपने तो हमारी इंडस्ट्रीज खत्म कर रहे हो, चीन को अमीर बनाते बनाते, और खुद प्रॉब्लम पंगा आ बैल मुझे मार आपने क्रिएट किया। I think his logic was quite clear and you find that the American public में the way he has come back despite all that opposition, and I won't be surprised if at this rate he wins the next election.
yes
हर हथकंडा ट्राई किया जा रहा है to make sure legally this thing that thing कि वो आ ना पाए, लेकिन अनफॉर्चुनेट रियलिटी ये है कि बाइडन साहब ने तो खुद ही ये shot himself in the foot by starting the war in Ukraine. Now he is stuck in a war in, uh, in, in, in the Middle East. And if by the end of his tenure there is a third war, ongoing in Taiwan, then the American public, I don't think will be very happy to be involved in wars all over the world.
Taiwan.
और पहले तो आप बोलें कि साहब हाँ हम ऐसे लड़ेंगे कि यूक्रेनियन मरे, हम पैसे कमाएं, तो कुछ हद तक तो चल जाएगा।
Hmm.
But when it comes to a war with China, तो फिर आपके भी मरेंगे साहब बंदे, क्योंकि China में आप किसी और को आगे नहीं खड़ा कर सकते, और ना कोई इतना बेवकूफ़ होगा कि वो अकेले आपके लिए यूक्रेन जैसे खड़ा होके मरना। वो कोशिश कर रहे थे हमको धकेलने की उस तरफ, but India has also now learn the lesson and we are very clear, we will go follow our national self interest.
Hmm.
Our national security is paramount to us. आपकी आपको होगी, आप उनकी उनको होगी। आप वैसे काम करें जहां हमारा राष्ट्रहित इन्वॉल्व है, we will act in our interest, not in somebody else's interest. That is very clear.
Sir I hope कि एरिक प्रिंस भी, आपने ब्लैक वाटर बोला तो एरिक प्रिंस भी जाए लड़े, वो खुद तो लड़ते नहीं, but I was talking to somebody and he said the Americans will fight in Ukraine till the last Ukrainian. <laughs>
ये तो मैं कई बारी टेलीविजन पे कह चुका हूँ साहब।
Yes sir.
I I I I would not like to patent this claim because मैंने पहले दिन कहा था कि the Americans, the NATO, the western powers will fight Russia to the last Ukrainian.
Yes.
और अब साहब यूक्रेन में भी ये बात आ रही है कि साहब आपने तो कुछ किया नहीं, आप हमको लड़वा रहे हो। This sentiment is very strong, और इसी के चलते ये सब हो रहा है कि हम we will put boots on the ground, we will put boots on the ground where? Western Ukraine में।
Hmm.
हिम्मत है तो ईस्टर्न मीट ग्राइंडर में आ जाओ, come on the line of fire, फिर देखते हैं साहब क्या होता है। जो आप कह रहे थे कि रूस की फौज को लड़ना नहीं आता, जो हमने प्रदर्शन ग्राउंड पे देखा है वो आपको शायद लड़ना सिखा दे। माफ कीजिए, because
Sir western lives are very expensive sir, वो नहीं जाएंगे।
वो बिल्कुल नहीं जाएंगे साहब। मुझे केवल डर इस बात का है, वो डर इस बात का है कि वो जो ब्लस्टर कर रहे हैं, वो जो जानबूझ के शो ऑफ, वो जो शो ऑफ कर रहे हैं कि नहीं साहब धमकियां दे रहे हैं, धमका रहे हैं, ब्लस्टर कर रहे हैं, ब्लफ कर रहे हैं, ये कहीं महंगा ना पड़ जाए, क्योंकि इससे मिसकैलकुलेशन हो सकती है, इससे सीरियस एस्केलेशन हो सकती है।
हम्म हम्म Thank you sir.